बचलो इस question बोला गया है कि given चार में से कौन सा reaction जो होगा disproportionation reaction को represent कर रहा होगा तो disproportionation का मतलब क्या होता है जहां पर semi element oxidation होगा और उसी का reduction होगा देहां देना पहला वालो जो है उसमें क्या है copper का plus one state है यहां पर दो copper है एक copper का plus one कहां जा रहा है zero state मेंने reduce हो रहा है दूसरा copper प्लस कहां जा रहा है प्लस two में नहीं oxidize हो रहा है यह आपका disproportionation का example होगा कि यहां पर semi element क्या हो रहा है oxidize भी हुआ और वही element क्या हो रहा है तो पहला correct है second देखते हम लोग यहां पर MnO4-2 जिसको Mn का oxidization प्लस six होता है एक खुद को plus seven and plus four में change कर रहा है यहीं Mn plus six से plus seven जा रहा है oxidize किया और Mn element ही plus six से कहां जा प्लस four हो रहा है मतलब ही reduce कर रहा है यहां पर same element कहीं oxidation हो रहा है और उसी का reduction हो रहा है इसका मतलब यह भी क्या होगा disproportionation को represent करेगा तो आपका one and two दोनों correct होगा next बात करते हम लोग थर्ड में थर्ड में क्या है यहां पर MnO4 में Mn का plus seven state है और right में Mn plus six and plus four में है यहां पर Mn only reduce हो रहा है plus seven से plus six जा रहा है और plus seven से plus four जा रहा है तो इसको disproportionation नहीं बोलेंगे फोर्थ वाले में आपके पास MnO4 माइनस में Mn का plus seven state है और यहां पर Mn का plus two state है दोनों जो है प्लस four में convert कर रहा है तो यह भी disproportionation नहीं होगा यह बैसिकली है क्या इसको हम बोलते हैं कौन proportionation reaction तो जो फोर्थ है वह कौन proportionation reaction का example होगा कौन proportionation का example होगा यह ठेक है तो यह भी disproportionation नहीं बोलेंगे यानि हमारा जो one or two है वह disproportionation होगा यानि आपका जो correct answer होगा option बी होगा यानि one and two only यह था इस question का analysis मोग करता हम लोग next question पर